Hello my dear student, welcome to back my channel Roshan Sah Study Point. जैसा कि आप सब देख सकते हैं स्क्रीन पे, आज हम डिस्कस करेंगे क्लास 11th का Physical Education का मिड टर्म प्रैक्टिस पेपर। तो आप लोग जानते ही हैं कि कल या सॉरी परसों आपका एग्ज़ाम है, तो इसी को देखते हुए मैं आप सभी के साथ आज डिस्कस करूंगी आपका प्रैक्टिस पेपर, यानी कि आपका सैम्पल पेपर, कि आपके एग्ज़ाम में कौन-कौन से क्वेश्चंस आ सकते हैं, और इसी के साथ हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो भी हैं वो भी डिस्कस कर लेंगे। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि जो आपका एग्ज़ाम होता है वो कुल तीन घंटे का होता है, यानी कि आपका जो ड्यूरेशन होता है वो थ्री घंटे, अ, त-, तीन घंटे का होता है। इसके अलावा जो आपका पेपर होता है वो सेवेंटी मार्क्स का होता है, ये बात आप सभी जानते हैं, और थर्टी मार्क्स का आपका प्रैक्टिकल। तो इसी के साथ हम, अ, देखते हैं कुछ, अ, जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जो एक बार आप रीड कर लेते हैं। सबसे पहला, इस क्वेश्चन पेपर में कुल थर्टी क्वेश्चंस हैं। सभी क्वेश्चंस जो हैं वो करना कंपलसरी है। इसके अलावा जो एक से बारह तक के जो प्रश्न हैं उनका जो अंक है वो है एक, और ये बहुविकल्पीय प्रश्न है, यानी कि एक से बारह तक के जो प्रश्न रहने वाले हैं वो आपके एक अंक के हैं और ये एमसीक्यू टाइप्स हैं। उसके बाद थर्टीन टू सिक्सटीन तक के जो क्वेश्चंस हैं वो दो मार्क्स के हैं, और आपके सेवनटीन टू ट्वेंटी सिक्स तक के जो क्वेश्चंस हैं वो कुल तीन मार्क्स के हैं। इसके बाद और जो तीन मार्क्स के क्वेश्चंस हैं उनका आंसर आपको एटी टू हंड्रेड वर्ड्स में देना है। इसके बाद आता है आपका सेक्शन लास्ट, जिसमें ट्वेंटी सेवन टू थर्टी तक के क्वेश्चन शामिल हैं, और इसमें प्रत्येक जो प्र-, जो प्रश्न है उसका च-, जो अंक है वो है चार। तो इस प्रकार से आपका जो पेपर है वो डिवाइड किया गया है तीन से चार सेक्शंस में, जो आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जो हमारे एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो जो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है वो है अष्टांग योग में डैश अंग होते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि अष्टांग, जैसा कि आपको नाम से ही प्रतीत हो रहा है कि अष्ट यानी कि इसका अगर हम इसको वो करेंगे तो अष्ट प्लस अंग, तो अष्ट यानी कि जिसके अ-, योग के आठ अंग हैं। तो आप सभी जानते हैं य-, अ, अष्टांग योग में आठ अंग होते हैं। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आठ। उसके बाद शार-, अ, क्वेश्चन नंबर टू, शारीरिक शिक्षा उन अनुभवों का सामूहिक प्रभाव है जो शारीरिक क्रियाओं द्वारा व्यक्ति को प्राप्त होते हैं। ये एक स्टेटमेंट है और ये, इन्होंने बोला है कि ये स्टेटमेंट जो है या ये परिभाषा जो है वो किसने दी है। यदि आप सभी को याद हो चैप्टर नंबर वन, तो चैप्टर नंबर वन जब हमने शारीरिक शिक्षा की परिभाषा देखी थी तो आप सभी जानते हैं कि उसमें हमने अलग-अलग जो विद्वान रहे हैं उनकी, अ, द्वारा दी गई जो स्टेटमेंट है उस पर भी विचार किया था। तो ये उन्हीं में से एक, अ, स्टेटमेंट है और ये जो स्टेटमेंट है वो डेलवर्थ ओवरटेक द्वारा दी गई है। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा फर्स्ट, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है प्रतिरोध को विरुद्ध प्रतिरोध को विरुद्ध मांसपेशियों की कार्य करने की योग्यता को डैश के रूप में परिभाषित किया गया है। तो आप सभी जानते हैं कि ये, ये एक, ये जो है वो शक्ति की डेफिनेशन है। तो शक्ति की, शक्ति किसे कहते हैं? प्रतिरोध को विरुद्ध मांसपेशियों की कार्य करने की जो योग्यता होती है उसको शक्ति के रूप में परिभाषित किया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, शक्ति। उसके बाद question number four, question number four है स्वास्थ्य शारीरिक फिटनेस में कितने घटक होते हैं? How many components health related physical fitness है, ठीक है। तो आपको बताना है कि इसमें स्वास्थ्य संबंधी जो शारीरिक फिटनेस होती है उसमें कितने घटक होते हैं। आप सभी जानते हैं उसमें पांच घटक होते हैं, ठीक है। तो पहला घटक होता है इसका हृदय श्वसन योग्यता, उसके बाद मांसपेशीय शक्ति, फिर मांसपेशीय सहन क्षमता और चौथा है शारीरिक बनावट और पांचवा होता है लचक। तो इस प्रकार से कुल पांच घटक होते हैं शारीरिक स्वास्थ्य से संबंधित जितने भी फिटनेस के जो घटक होते हैं। उसके बाद आता है आपका, इसमें ही और क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन, सॉरी कौन सा को, जो कौशल है वो कौशल संबंधी फिटनेस का एक घटक है। Which among the following is a component of skill related fitness. तो इसमें है आपका फुर्ती, फुर्ती को एगिलिटी भी बोलते हैं। तो जो फुर्ती है वो आपका कौशल संबंधी फिटनेस का एक घटक माना जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव, डैश विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की सूक्ष्म गामक कौशलों से संबंधित क्रियाओं जैसे खाना खाने, कपड़े पहनने, नहाने, स्वयं को संवारने आदि में सहायता करता है। तो आप सभी जानते हैं कि जो फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं वो तो एक तरीके से चिकित्सक होते हैं, वो तो नहीं होते। और काउंसलर जो केवल उनकी काउंसलिंग करते हैं, शारीरिक शिक्षा शिक्षक जो केवल उनको शारीरिक शिक्षा में ही हेल्प करते हैं, व्यावसायिक चिकित्सक जो व्यावसायिक चिकित्सक होते हैं वो उनको आप देखेंगे अगर तो उनको काफ़ी मतलब उनको अगर देखा जाए कपड़े पहनने में, नहाने में, स्वास्थ्य को संवारने में और स्वास्थ्य को ठीक रखने में, इन सारे काम को करने में सहायता करते हैं। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट। फिर है इसका question, question number sorry question number six is स्वस्थ और रोग मुक्त रहने की अवस्था को डैश कहा जाता है। आप सभी जानते हैं स्वस्थ और रोग मुक्त रहने की जो अवस्था होती है उसको हम स्वास्थ्य कहते हैं, ठीक है। तो कोई व्यक्ति अगर स्वस्थ है तो वो रोग मुक्त भी है। सर स्वस्थ हम उसी को बोलते हैं जो रोग मुक्त होता है। तो the state of being healthy and free from diseases is called as health या physical fitness, wellness and wellbeing.
तो अगर आप इसका देखें, वेलनेस भी हो सकता है सुस्वास्थ्य, क्योंकि सुस्वास्थ्य में क्या एक्चुअली स्वास्थ्य तो केवल सुस्वास्थ्य का मतलब होता है कि आप स्वास्थ्य भी हैं और रोग मुक्त भी हैं, पर जो स्वास्थ्य है यहाँ बच्चों को थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जाएगा, बट इसका जो एक्चुअल आंसर होगा वो होगा आपका हेल्थ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस ओलंपिक आदर्श का वाक्य तेज है? तो ओलंपिक आप जानते हैं कि जो ओलंपिक आदर्श वाक्य है उसके तीन शब्द हैं, तेज, फिर गति, उसके बाद शक्तिशाली। तो तेज, गति या फिर ऊंचा और शक्तिशाली, तीन शब्द होते हैं। तो तेज का मतलब क्या है? तेज का अगर हम देखें तो सीटीएस, सीटीएस को, सीटीएस को तेज कहा गया है अगर देखा जाए तो। और आल्टिस और फोर्टिस, आल्टिस की बात करें तो आल्टिस का मतलब होता है ऊंचा और फोर्टिस का मतलब होता है शक्तिशाली। तो इस प्रकार से इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सी टी एस। फिर हम बात करते हैं इसके और अगर आप दूसरा कोई क्वेश्चन सॉल्व करना चाहें तो किस दिन को ओलंपिक दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये आपका चैप्टर नंबर टू से है क्वेश्चन, इसमें बताना है, और ऊपर वाला भी चैप्टर नंबर टू से था। तो इसमें बताना है आपको किस दिन को ओलंपिक दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो आप सभी जानते हैं इसका आंसर होगा क, यानी कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून। तो ट्वेंटी थर्ड जून को ओलंपिक दिवस के रूप में मनाया जाता है। उसके बाद हमारा question number eight, question number eight is dash व्यक्ति के प्रदर्शन और दैनिक दिनचर्या को की में सॉरी दैनिक दिनचर्या में काम करने की क्षमता को बाधित करता है। तो इसमें आपको बताना है कि क्षमता जो होती है वो प्रदर्शन और दैनिक कार्य करने में क्षमता बाधित करता है, विकार, रुग्णता या फिर बीमारी। तो आप सभी जानते हैं कि अक्षमता जो होता है वो जो व्यक्ति के प्रदर्शन और दैनिक कार्य में काम करने की क्षमता को बाधित करता है। बट अगर थोड़ा सा आप ध्यान दें तो असक्षम बच्चे जो होते हैं वो वो भी कहीं ना कहीं बहुत स्पोर्ट्स हो गया, पढ़ाई में वो भी काफ़ी अच्छा अपना जो परफॉर्मेंस है वो दे पाते हैं। तो यहाँ पे इस थोड़ा सा आपको विचार करना पड़ेगा कि विकार व्यक्ति के प्रदर्शन और दैनिक दिनचर्या में काम करने की जो क्षमता होती है उसको बाधित करते हैं या फिर अक्षमता। तो इसमें आपका सही आंसर है अक्षमता, क्योंकि अक्षमता एक असक्षमता के कारण ही जो दिव्यांग या फिर जो स्पेशल नीड्स जो नीडी जो बच्चे होते हैं उनको अपने प्रदर्शन और जो उनका दैनिक दिनचर्या होती है उसमें किए किए जाने वाले जो कार्य होते हैं उनको करने में काफ़ी ज़्यादा कठिनाई होती है। तो इसका सही आंसर होगा असक्षमता।
उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइन, प्राचीन ओलंपिक खेल किस भगवान के सम्मान में आयोजित किए गए थे? The ancient Olympic games were held in the honour of which god? तो आप लोग जानते हैं कि ये चैप्टर टू से क्वेश्चन है और हमने डिस्कस किया था कि यूनान में एक गॉड थे जिनका नाम था जियोस। उनके पुत्र ने इन गेलों, इन जो ओलंपिक गेम है उनकी शुरुआत की उनके सम्मान में, यानी कि जीउस के सम्मान में उनके जो पुत्र हैं हेरोलियस, वो ओलंपिक खेलों की शुरुआत करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा घ, जियोस। ठीक है, उसके बाद एक और क्वेश्चन है इसी में और करके, निम्नलिखित में से किसने भारत के लिए दो ओलंपिक खेलों में पदक जीते? अब आप लोग एक चीज़ को ध्यान में रखिएगा, इन यहाँ इन्होंने दो मेंशन किया है, यानी कि दो पदक। ऐसा कौन सा एथलीट है जिसने दो ओलंपिक पदक जीते? तो आपको अगर थोड़ा सा वो हो तो नीरज चोपड़ा नहीं होंगे, उन्होंने केवल एक ही जो पदक है वो जीता था। और बजरंग पुनिया ने भी केवल, जो हमारे बहुत बड़े एथलीट रह चुके हैं, उन्होंने भी, उनको भी केवल एक पदक की ही प्राप्ति हुई। और साइना नेहवाल भी ओलंपिक में केवल एक ही पदक की प्राप्ति कर पाई। इसके अलावा जो पीवी सिंधु हैं वो पहली भारतीय महिला हैं जिन्होंने ओलंपिक में दो ओलंपिक पदों की पदों को प्राप्त किया या जीता। तो इसका सही आंसर होगा पीवी सिंधु। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक अक्षमता नहीं है? Which among the following is not a physical disability? तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा शारीरिक अक्षमता नहीं है। देखिए, शारीरिक अक्षमता से मतलब होता है कि ऐसी अक्षमता जो व्यक्ति के शारीरिक रूप में विद्यमान है, मतलब जिसे आप, जो शारीरिक रूप से कोई व्यक्ति काम नहीं कर सकता है। जैसे कई बार होता है ना, आपने देखा होगा कि किसी को डिसेबिलिटी ऑफ बैकबोन होता है, यानी कि रीढ़ की हड्डी की अशक अक्षमता अक्षमता होती है, किसी को देखने में अक्षमता होती है, तो किसी को सुनने में या किसी को सिर की चोट में। तो ये सारी जो है वो फिजिकल डिसेबिलिटी है। ठीक है, तो इन्होंने वही बोला है कि शारीरिक अक्षमता कौन सा यहाँ नहीं है। तो इसमें आपका अपंग भी आप देख सकते हैं, शारीरिक है, मस्तिष्क भी, पक्ष पक्षघात भी और सुनने में परेशानी, ये तीनों ही फिजिकली डिसेबिलिटी है। तो ये तीनों तो है, इन्होंने बोला है शारीरिक जो अशारीरिक क्षमता नहीं है, तो इसका सही आंसर होगा डिसलेक्सिया। डिसलेक्सिया डिसलेक्सिया जो है वो एक प्रकार का लर्निंग डिसऑर्डर होता है और यहाँ पे बात हो रही है शारीरिक अक्षमता की। तो आप लोग याद रखिए कि जो डिसलेक्सिया होता है वो लर्निंग डिसऑर्डर होता है, जिसके कारण सीखने में परेशानी आती है। उसके बाद अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसमें आपको बताना है कि जो अभिकथन है, मतलब जो कथन है और कारण दोनों में से क्या ठीक है और उसकी व्याख्या ठीक है या नहीं है। तो सबसे पहले सामाजिक विकास का परिणाम स्वस्थ, एक स्वस्थ समाज होता है। ये अगर आप देखें तो थोड़ा आपको ये अजीब लग रहा है कि सामाजिक सामाजिक विकास का परिणाम एक स्वस्थ समाज होता है। अगर इसको चेंज करके लिखें कि आपका कथन क्या है कि एक सामाजिक विकास का परिणाम क्या होता है, एक स्वस्थ समाज। तो अगर हम इसको इस प्रकार से बोलें कि एक स्वस्थ समाज का परिणाम, एक स्वस्थ समाज सामाजिक विकास का परिणाम होता है, तो एक प्रकार से ये ठीक है। उसके बाद कारण की ओर चलते हैं। खेल सामाजिक संपर्क के अवसर प्रदान करता है, ठीक है, जो खेल है वो सामाजिक संपर्क के अवसर प्रदान करता है, ये बात आप सभी जानते हैं, जिससे सहयोग, त्याग, खेल भावना आदि गुणों का विकास होता है। अब आपको कारण तो ठीक लग रहा है, लेकिन जो कथन है वो ठीक नहीं है। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं जो आप देख सकते हैं। पहला ऑप्शन है ऑप्शन का जो कथन और आर यानी कि जो रीज़न है, कारण दोनों सत्य हैं, लेकिन आर और ए की जो व्याख्या है वो सही नहीं है। तो आपने देखा एक की व्याख्या ठीक है आर की, लेकिन ए की व्याख्या में थोड़ा सा आ, हमको अलग लग रहा है। उसके बाद बी है, ए और आर दोनों सत्य हैं, लेकिन आर ए की सही व्याख्या है, तो ये बोल रहा है कि दोनों की व्याख्या सही है। फिर है ग, जो ग है वो बोलता है ग ए सच है लेकिन आर जो है वो झूठ है। और फिर घ बोलता है कि ए झूठ है लेकिन आर सच है। तो इसका सही आंसर होगा घ, क्योंकि सामाजिक विकास का परिणाम केवल एक स्वास्थ्य समाज नहीं होता है, उसका एक ही नहीं बल्कि और भी होते हैं। समाज का विकास करना, समाज कितनी तरक्की को प्राप्त कर रहा है, तो ये सारे के सारे सामाजिक विकास के ही परिणाम जो है वो होते हैं। तो ए जो स्टेटमेंट है वो गलत है और जो सेकंड स्टेटमेंट, सॉरी सेकंड जो रीज़न दिया गया है वो बिल्कुल ठीक है। तो इसी के साथ आपको इस तरीके से सेलेक्ट करना है कि जो स्टेटमेंट दी गई है उसके अकॉर्डिंग अगर रीज़न है तो ठीक है, अगर नहीं है तो ऑप्शंस में दिए गए जो भी आपको लगता है कि वो स्टेटमेंट ठीक है तो आप स्टेटमेंट को ठीक कर दीजिए। अगर आपको लगता है वो स्टेटमेंट गलत है और रीज़न सही है तो उसके अकॉर्डिंग आप, आप लोग अपना आंसर दे सकते हैं। तो इसके साथ हमारा जो आंसर होगा वो होगा लास्ट, झूठ है, ए झूठ है लेकिन जो आर है यानी कि जो रीज़न है वो ठीक है। उसके बाद question number eleven, sorry question number twelve, इसमें आपको मैचिंग्स करने हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि शौच, शौच यानी कि पवित्रता, संतोष यानी कि इच्छाएं, तप से क्या होता है, अब अभ्यास से आप देख सकते हैं तप, और उसके बाद स्वाध्याय से अध्ययन। तो ये मैचिंग जहाँ पे होंगी वो आपको सेलेक्ट करना है और इसका सही आंसर होगा ग।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीन। अब आप जानते हैं थर्टीन से आपके तीन से चार मार्क्स के क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे। इसमें आपको दिए गए क्रियाओं की पहचान करके उनके नाम लिखना है। आपको बताना है ये क्रिया कौन सी है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसका आंसर मैं आपको अभी नहीं बताऊंगी। तो ये भी बताना है आपको कि ये कौन कौन सी क्रियाएं हैं। एक का मैं बता देती हूँ, ये इसे हम वस्ती क्रिया कहते हैं। बाकी के तीन आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन। इसमें आपको अपने पारंपरिक खेलों का बताना है। इसमें आप बता सकते हैं कबड्डी, ये आप सभी जानते हैं। उसके बाद ये है रनिंग, फिर इसको बोलते हैं पिट्ठू करके एक जो नेम होता है। एंड लास्ट का जो गेम है उसका नेम नहीं पता मुझे, आ, लेकिन आप सभी को पता है तो प्लीज़ कमेंट में बताएं मुझे, और आपको पता भी होना चाहिए कि ये कौन सा गेम है। फिर उसके बाद है फिट इंडिया प्रभात फेरी पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। ये आपका दो मार्क्स का है और इन्होंने बोला है कि संक्षिप्त यानी कि आपको शॉर्ट नोट लिखना है, तो दो से चार आप पॉइंट इसमें ऐड कर सकते हैं। आपको फिट इंडिया प्रभात फेरी के बारे में बताना है। फिट इंडिया प्रभात फेरी नाम से ही आपको पता चल रहा है कि एक प्रकार से ये फिट इंडिया कार्यक्रम का ही एक पार्ट है। और देखा जाए तो ये भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा चलाया गया था और इसमें अलग-अलग कम्युनिटी के लोग शामिल थे और उनका मतलब अलग-अलग कम्युनिटी के लोग आके इसमें शामिल होते हैं एंड एक ग्रुप तरीका बनाते हैं जो इसका संचालन करता है। तो फिट इंडिया प्रभात फेरी पर आपको एक संक्षिप्त नोट लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सिक्सटीन है आपका अक्षमता के चार कारण लिखिए। अक्षमता के आपको किन्हीं चार कारणों का उल्लेख करना है। तो सबसे पहला कारण है आपका आनुवांशिक। आप सभी जानते हैं कि आनुवांशिक कारण जो होता है वो विभिन्न प्रकार की अक्षमताओं का सबसे प्रमुख कारण माना जाता है। ठीक है, तो पहला आपको बताना है आनुवांशिक। कई बार आप सभी जानते हैं कुपोषण के कारण भी एक जो असमता होती है वो कहीं ना कहीं विकसित हो जाती है, वो आगे जाके वो प्रॉब्लम करती है। तो अगर हम अपने देश की बात करें, हमारे देश में कुपोषण अक्षमता अक्षमता का एक प्रमुख कारण है। ठीक है, यदि बच्चे की उचित पोषण युक्त भोजन ना मिले, ठीक है, यदि बच्चों को उचित पोषण युक्त भोजन ना मिले तो वो क्या होता है, कई बार कई प्रकार की शारीरिक और मानसिक अक्षमता का शिकार हो जाता है। ठीक है, जैसे आयोडीन की कमी से भी आप देख सकते हैं कई सारी अक्षमताओं का आ, का जो बच्चे होते हैं वो शिकार हो जाते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आप बता सकते हैं। फिर है भौतिक कारण। भौतिक कारण से मतलब होता है एनवायरमेंटल रीजंस, जैसे कि तेज़ी से बदलते पर्यावरण तथा प्रदूषण के कारण जो लोग होते हैं वो कुपोषण का शिकार हो जाते हैं। ठीक है, और शिकार हो जाते हैं या फिर बच्चे तथा गर्भवती जो महिलाएं हैं उनके अंदर कुपोषण की जो समस्या है वो उस समस्या से जो बच्चे होते हैं वो अक्षमता का कारण बन जाते हैं। यदि हम एक उदाहरण की बात करें तो जापान पर हुए नाभिकीय मतलब जो परमाणु अटैक हुआ था उसके कारण आज भी वहाँ के जो बच्चे होते हैं वो किसी ना किसी डिसेबिलिटी या अक्षम मतलब देखा जाए तो वो आज भी जो है वो असक्षम रूप में उन, उनका जन्म होता है। तो कहीं ना कहीं एनवायरमेंटल भी जो रीजंस होते हैं वो भी बच्चों को या फिर किसी डिसेबिलिटी को क्रिएट करने में एक महत्वपूर्ण रोल निभाता है। इसके अलावा आप बता सकते हैं जीवन शैली, संक्रमण, गरीबी, मानसिक स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ, तो इन सारे कारणों के कारण क्या होता है, अशक अक्षमता। या फिर आप बता सकते हैं इसके अलावा अनुकूलित शारीरिक शिक्षा के किन्हीं दो उद्देश्यों की आप व्याख्या कर सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है आपका, एक्स वाई जेड स्कूल के छात्रों द्वारा खेले जाने वाले पारंपरिक खेलों का सर्वेक्षण के परिणामों को दर्शाने वाला ग्राफ नीचे दिया गया है। यानी कि आपको ग्राफ का क्वेश्चन भी आ सकता है। तो ये ग्राफ इस प्रकार से है, चौदह परसेंट कंचे खेलने वाले बच्चे हैं, उसके अलावा सत्रह परसेंट कबड्डी खेलने वाले बच्चे हैं, और बात करें अगर उन्नीस परसेंट की तो जो उन्नीस परसेंट बच्चे हैं वो गिल्ली डंडा खेलते हैं। एंड जो खो खो ट्वेंटी एट परसेंट और ट्वेंटी टू परसेंट लट्टू। तो इसमें से आपको बताना है कि अधिकांश छात्र कौन सा पारंपरिक खेल खेलते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी एट परसेंट, तो ट्वेंटी एट परसेंट जो है वो कौन से छात्र ज़्यादा ये गेम खेलते हैं, तो ये कंचे वाला गेम। तो आपको बताना है कि गिल्ली नहीं नहीं लखोटी या कंचा जिसे बोलते हैं, ये जो गेम होता है वो सबसे ज़्यादा खेला जाता है पारंपरिक खेलों में। उसके बाद है कितने प्रतिशत छात्रों ने कबड्डी खेली है, तो आपको जितने बच्चों ने, जितने प्रतिशत छात्रों ने कबड्डी खेली है उसका परसेंटेज बताना है। फिर कार्डियो श्वसन सहन क्षमता में सुधार के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पारंपरिक जो खेल है वो सबसे ज़्यादा अच्छा है, तो इन्होंने बोला है कार्डियो श्वसन, ठीक है। तो इसमें कबड्डी, खो खो, लट्टू या गिल्ली डंडा। तो अगर आप बात करें लट्टू तो नहीं, लेकिन कबड्डी, कबड्डी और खो खो में से कोई एक हो सकता है। आप लोग इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका आंसर क्या है। और जिस किसका आंसर दोनों में से अगर देखा जाए थोड़ा बहुत सोच के, तो फटाफट से मुझे बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है, फिर मैं आपको इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में बताती हूँ।
उसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन, राधिका एक वेलनेस कोच है। वह ऐसी सक्रिय प्रक्रिया सिखाती है जिसके माध्यम से लोग जागरूक हो जाते हैं और एक अधिक सफल अस्तित्व की ओर चुनाव करते हैं। तो दी गई जानकारी के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। सबसे पहला है वेलनेस, यानी कि सुस्वास्थ्य का कौन सा घटक किसी व्यक्ति के दिन प्रतिदिन की कामकाज की मांगों को पूरा करने के और उसके स्वास्थ्य की देखभाल करने में सक्षम होने की क्षमता में सुधार करता है। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ के ध्यान रखना है, आप देख सकते हैं व्यक्ति की दिन प्रतिदिन, उसके बाद दिन प्रतिदिन की जो मांग है और उसके स्वास्थ्य की, ठीक है। तो दिन प्रतिदिन और स्वास्थ्य, अगर आपका शरीर स्वस्थ होगा तो आप अपने दिन प्रतिदिन के जो काम काज हैं उनको पूरा कर पाएंगे। इसके अलावा आप अपने शरीर, आप अपने स्वास्थ्य का भी देखभाल कर पाएंगे। तो इसका आंसर होगा क, शारीरिक सुस्वास्थ्य। Next question is, next part है इसका सेकंड, that is wellness, यानी कि सुस्वास्थ्य का कौन सा घटक आत्म देखभाल और आंतरिक आंतरिक आत्म के विकास के लिए प्रेरित करता है। तो आत्म देखभाल और आंतरिक आत्म, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। बहुत सिंपल है, थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे सकती हूँ। आंतरिक आत्म देखभाल यानी कि अपने अपने शरीर की देखभाल करना, उसके अलावा आंतरिक आत्म के विकास, ठीक है। तो इसका आंसर आपके सामने है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए तो इसका आंसर बता देते हैं, इसका आंसर होगा आध्यात्मिक सुस्वास्थ्य। उसके बाद थर्ड पार्ट है वेलनेस का कौन सा घटक जीवन के अर्थ और सही दिशा को खोजने में मदद करता है। तो इसका आंसर भी होगा आध्यात्मिक सुस्वास्थ्य। फिर अगला क्वेश्चन है आपका, शारीरिक शिक्षा के लक्ष्य और उद्देश्यों के विस्तार से चर्चा करें। तो इसमें आपको शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य और उनके लक्ष्यों के बारे में बताना है। तो शारीरिक शिक्षा के लक्ष्य की अगर हम बात करें तो सबसे पहला है व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करना, ठीक है। तो व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करना। सेकंड आप बोल सकते हैं एक कुशल और योग्य नेतृत्व प्रदान करना। तो आपको दो उद्देश्य देने और दो लक्ष्य। अब हम बात करते हैं उद्देश्य की। तो सबसे पहला है इसका शारीरिक विकास, शारीरिक विकास, इसके अलावा मानसिक विकास। तो दो पॉइंट आप शारीरिक विकास और दो आप मानसिक विकास के दे सकते हैं। उसके बाद सॉरी शारीरिक विकास फिर मानसिक विकास। उसके बाद लक्ष्य की बात करें तो व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करना सबसे पहला लक्ष्य है। एंड सेकेंड is एक कुशल और योग्य नेतृत्व प्रदान करना। उसके बाद यदि आप ये क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट करना चाहते हैं, आपके आपको नहीं आता है, तो सेकंड क्वेश्चन, किसी राष्ट्र के विकास में शारीरिक शिक्षा किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।
आप सभी जानते हैं, ये जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा आपको सोच समझ कर देना है कि किसी राष्ट्र के विकास में अगर हम बात करें शारीरिक शिक्षा की तो वो किस प्रकार से एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। ये भी कुल चार मार्क्स का है और इसको भी आपको चार से पाँच पॉइंट में लिखना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, नियमित रूप से योगाभ्यास करने के किन्हीं छह लाभों की सूची बनाएँ। तो इसमें आपको योगा के लाभों के बारे में चर्चा करनी है। तो सबसे पहला जो लाभ है वो है एकाग्रता। आप सभी जानते हैं योग के माध्यम से एकाग्रता करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है, तो एकाग्रता में वृद्धि। सेकंड आप बसा, बता सकते हैं शारीरिक रूप से स्वस्थ, शारीरिक रूप से स्वस्थ, मानसिक रूप से स्वस्थ, तनाव में कमी, रोगों से मुक्त, शारीरिक सौंदर्य में वृद्धि, लचक में वृद्धि, इसके अलावा आध्यात्मिक विकास में सहायक होती है। तो इनमें से आप किन्हीं भी छः पॉइंट्स को आप इन यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हैं। उसके बाद विभिन्न प्रकार की अक्षमताओं को विस्तार से समझाइए। आप सभी जानते हैं कि दो प्रकार की अक्षमता होती है, पहली है बौद्धिक, फिर है शारीरिक। तो आपको बौद्धिक बताना है और शारीरिक, फिर उसके बाद बताना है कि इनके अंतर्गत कौन-कौन से क्या-क्या कारण होते हैं, कौन-कौन सी अक्षमता आती है। तो बौद्धिक और शारीरिक जो अक्षमता है वो अक्षमताओं के प्रकार हैं। उसके बाद अगले क्वेश्चन की अगर बात करें तो किसी एक पारंपरिक खेल पर टिप्पणी लिखें और सुस्वास्थ्य को बढ़ावा देने में इसके लाभ के बारे में बताएँ। इसमें आपको किसी भी एक पारंपरिक खेल पर टिप्पणी लिखनी है, संक्षिप्त यानी कि शॉर्ट नोट लिखना है, ज़्यादा उसके बारे में एक्सप्लेन नहीं करना है। उसके बाद also explain its benefit in promoting wellness. तो आपको इसके बारे में जो भी आप गेम दे रहे हैं उसके बारे में आपको बताना है कि वेलनेस में उसको आ, उसका क्या लाभ है। फिर अगला क्वेश्चन है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों में फिजियोथेरेपिस्ट की भूमिका को समझाएँ। फिजियोथेरेपिस्ट का मतलब होता है भौतिक चिकित्सक। तो पहले आपको बताना है कि फिजियोथेरेपिस्ट होते कौन हैं, उसके बाद आपको फिजियोथेरेपिस्ट की भूमिका बतानी है कि एक स्व जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं उनके विकास में फिजियोथेरेपिस्ट की क्या भूमिका होती है। तो सबसे पहले आप बता सकते हैं कि जो फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं वो बच्चे की शारीरिक जो स्थिति होती है उसका मूल्यांकन करते हैं। फिर वह मांसपेशियों की गतिशीलता में वृद्धि के लिए अभ्यास सत्रों का आयोजन करके शारीरिक शक्ति और मुद्रा को सुधारने के लिए पैदल चलने और तैरने जैसे हल्के व्यायामों का आयोजन करते हैं। उसके बाद दर्द निवारण, रक्त संचार में सुधार और आराम पहुँचाने के लिए मालिश आदि के सत्रों का भी आयोजन करते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या करती हैं, ये विशेष आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं उनका विकास करती हैं। तो आपको ये इन चीज़ों का उल्लेख करना है कि एक फिजियोथेरेपिस्ट की विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के विकास में क्या भूमिका है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ओलंपिक ध्वज पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। उसके बाद है, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप सभी इसको अटेम्प्ट कर लेंगे। उसके बाद है किसी एक ध्यान, सॉरी, किसी एक आसन विधि को बताना है और उसके लाभ। तो किसी भी एक आसन विधि, चाहे वो मत्स्य आसन हो गया है या फिर कोई भी आसन हो गया है, धनुरासन, चक्रासन, किसी एक आसन विधि को बताना है, उसका मतलब क्या प्रोसेस होता है। Explain the procedure and benefits of any one asana in detail. Okay, तो ये थ्री मार्क्स का, ये भी थ्री मार्क्स का है। तो पहले आपको आसन विधि बतानी है जो दो मार्क्स की है, उसके बाद आपको उसका लाभ बताना है। तो इस तरीके से डिवीज़न किया गया है। या फिर नैतिक अनुशासन विकसित करने में योग किस प्रकार से सहायता करता है। आप सभी जानते हैं योग के माध्यम से हमारे जीवन में नैतिक अनुशासन आता है। तो जो योग होता है वो उसके तो बहुत सारे बेनिफिट है, जिसमें से एक है नैतिक अनुशासन हम विकसित करना। तो आपको बताना है इसमें कि नैतिक अनुशासन विकसित करने में जो योग होता है वो किस प्रकार से सहायता प्रदान करता है। आप सभी जानते हैं कि जब आप अपने दिन की शुरुआत योगा आसन से करते हैं तो आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे आसन होते हैं जो आपको बहुत, पहली बात तो आपको एकदम शांति प्रदान करते हैं, वो एकाग्र करते हैं, आपको अध्यात्म से जोड़ते हैं। जब इन सारी चीज़, ये सारी चीज़ें आपके अंदर डेवलप होती हैं तो आप कहीं ना कहीं एक अच्छा, एक आप मॉरल डिसिप्लिन भी सीखते हैं, जो एक बहुत, एक मनुष्य की लाइफ में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो इस प्रकार से बताना है कि योग के माध्यम से आपके जीवन में या आप किस प्रकार से आपका नैतिक अनुशासन जो है वो विकसित होता है। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति को परिभाषित कीजिए और शक्ति के किन्हीं शक्ति, सॉरी, शक्ति के विभिन्न प्रकार बताएँ। तो इसमें आपको पहले शक्ति की जो डेफिनेशन दी हुई है, डिफाइन स्ट्रेंथ, आपको पहले स्ट्रेंथ को डिफाइन करना है, उसके बाद explain different types of strength, फिर आपको जो स्ट्रेंथ है उसके डिफरेंट टाइप्स बताने हैं। उसके बाद आपको बताना है शक्ति के प्रकार। तो शक्ति के दो प्रकार हैं, सबसे पहला गतिशील शक्ति यानी कि डायनामिक स्ट्रेंथ, उसके बाद स्थिर शक्ति, इसे हम इंग्लिश में स्टैटिक स्ट्रेंथ भी बोलते हैं। तो दो जो टाइप हैं आपको शक्ति के वो स्ट्रेंथ के वो बताने हैं और उनको डिफाइन करना है। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों को दुनिया की सबसे प्रमुख बहुखेल प्रतियोगिताओं के रूप में जाना जाता है, इस जिसमें 200 से अधिक जो देश होते हैं वो भाग लेते हैं। ओलंपिक खेल वे हैं जहां दुनिया प्रतिस्पर्धा करने, महसूस करने, प्रेरित करने और एक साथ रहने के लिए आती है। दी गई जानकारी के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। अब आपने इस, ये सेकंड चैप्टर में पढ़ा था कि प्राचीन, प्रथम प्राचीन ओलंपिक खेल जो है वो किस वर्ष आयोजित किए गए थे। तो आप सभी जानते हैं कि जो प्रथम प्राचीन ओलंपिक जो खेल हैं वो 1896 में आयोजित किए गए थे। उसके बाद फिर फिर आपको बताना है इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, इसमें आपको ओलंपिक के बारे में बताना है कि ओलंपिक खेलों को दुनिया की सबसे प्रमुख बहुखेल प्रतियोगिताओं में के रूप में जाना जाता है, जिसमें 200 से अधिक देश जो होते हैं वो भाग लेते हैं। ओलंपिक खेल वे हैं जहां दुनिया प्रतिस्पर्धा करने, महसूस करने और प्रेरित करने की एक और एक साथ रहने के लिए आती है। तो ये पैराग्राफ पढ़ के आपको कुछ प्रश्न के उत्तर देने हैं, जिसमें से पहला है प्रथम प्राचीन ओलंपिक जो खेल है वो किस वर्ष आयोजित किए गए थे? तो इसका सही आंसर है सेवन सेवन सिक्स ईसा पूर्व, यानी कि सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में प्रथम प्राचीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया था। दूसरा प्रश्न है कि जो ओलंपिक खेलों का सर्वोच्च साक्षी कौन निकाय कौन है, यानी कि उसका संचालन कौन करता है? तो इसका सही आंसर है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, जो इसका संचालन करती है। उसके बाद भारत पहला आधुनिक ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका सही आंसर है ग, एथेंस में। एथेंस में पहला पहला आधुनिक ओलंपिक जो है वो आयोजित किया गया था। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा भारत में ओलंपिक आंदोलन का साक्षी निकाय है? इसमें आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो ऑर्गेनाइजेशन है जो भारत में जितने भी ओलंपिक से संबंधित जो भी आंदोलन होते हैं, जो भी कार्यक्रम होते हैं, उन सबका संचालन करता है। तो इसका सही आंसर है भारत ओलंपिक खेल संघ, भारत ओलंपिक संघ, भारत ओलंपिक समिति या भारतीय ओलंपिक अकादमी। तो इसमें आपको बताना है कि अष्टांग योग क्या है। अष्टांग योग यानी कि यम, नियम, प्रत्याहार, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, ये आठ अंग हैं जो योग के माने जाते हैं। इनमें से यम, नियम, आसन और प्राणायाम को आपको एक्सप्लेन करना है कि यम क्या होता है, नियम क्या होता है, इस प्रकार से। फिर इसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं नेति क्रिया और जो धौती क्रिया होती है उसके बारे में भी उसकी उसका जो प्रोसीजर होता है उसको बताना है और उसके लाभों का यहाँ पे विस्तार पूर्वक उल्लेख करना है। तो इस प्रकार से जो आपके सभी क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस कर लिए गए हैं और जितने भी जो भी आंसर है वो भी मैंने आपको क्वेश्चन सहित समझा दिए हैं कि इनमें कौन-कौन से जो आंसर है वो आपको लिखने हैं, मतलब किस तरीके से। तो इस तरीके से हमारा एक samplepaper पूरा होता है। I just hope कि आप लोग इसको समझ कर इसको सही तरीके से आप लोग इसको, अ, इम-, प्रैक्टिस करें, ताकि क्योंकि कई बार क्या होता है ये मिड टर्म का क्वेश्चन पेपर है two thousand twenty two twenty three session वालों के लिए, तो कई बार होता है कि इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो है वो पूछ लिए जा सकते हैं। और इसके अलावा आप लोग चैप्टर्स की वीडियो भी देखिए, नहीं देखिए तो आप लोग चैनल पे विजिट करिए या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में सारे चैनल्स, सारे, अ, चैप्टर्स की वीडियो मिल जाएगी, आप लोग वहाँ से इजीली देख सकते हैं और समझ सकते हैं अपने चैप्टर को, क्योंकि चैप्टर को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आप लोग क्वेश्चंस अटेंड कर पाएंगे, अन्यथा नहीं।
तो प्लीज़ चैप्टर के वीडियो देखें, कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ ये शेयर करें क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को पता होना चाहिए कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो पेपर में आने वाले हैं और आपका पेपर पैटर्न ओवरऑल। और ये प्रैक्टिस पेपर है, दूसरी बात सैम्पल पेपर, तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी, तो आप आगे जो एग्ज़ाम होगा उसमें आप लोग गलतियाँ नहीं करेंगे। और अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ Roshan Sah Study Point को सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.